सो, सभी स्टूडेंट्स जल्दी जल्दी अब अपना अटेंडेंस लगा दीजिए और महामैराथन क्लास में ज्वाइन हो जाइए। बेसिकली कल का जो क्लास था उसमें मैंने आप सभी को बताया था अबाउट सिलेबस कंप्लीट, ठीक है, डिटेल में कि किस सेक्शन से कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं अतुल माहेश्वरी छात्रवृत्ति परीक्षा में। और उसमें मैंने आप सभी से फीडबैक भी लिया था कि आप सभी को ये जो लेक्चर्स हैं, ये जो Classes हैं, वो चैप्टर वाइज चाहिए, टॉपिक वाइज या फिर मिक्सअप। सो चैप्टर वाइज के लिए 95% स्टूडेंट्स ने फीडबैक दिया। सो इसीलिए मैं आपको आज से जो भी पढ़ाऊँगा अतुल माहेश्वरी छात्रवृत्ति परीक्षा से संबंधित, वो आपके सेक्शन वाइज और चैप्टर वाइज होगा, ठीक है। सो आज अब हमारा स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट क्लास रीजनिंग का। इससे पहले और भी Classes स्टार्टेड थी, उसमें आपको पढ़ाई गई थी, बट आज हम देखने वाले हैं रीजनिंग के फर्स्ट क्लास में हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है समरूपता परीक्षण, ठीक है। इससे रिलेटेड आप सभी को मैं थर्टी क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो कि रिपीटेड है और इसी टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे भी जाते हैं एग्जामिनेशन में। आपको क्वेश्चन का जो है पैटर्न समझना है, किस पैटर्न के थ्रू क्वेश्चन पूछा जाता है, किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। हो सकता है आपको वहाँ पे सेम क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, ठीक है, जो आपको यहाँ पे करवाया जा रहा है। अगर सेम नहीं रहेगा तो इसी पैटर्न में रहेगा, इसीलिए आप क्वेश्चन का पैटर्न समझना और उसके बाद उसका आंसर लिखना, ठीक है। सो बेसिकली आपको ये रीजनिंग का फर्स्ट क्लास है तो कुछ चीज़ें आपको थोड़ी बहुत न्यू भी रहेंगी, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो भी डाउट रहता है आपका वो कमेंट बॉक्स में आप बताते रहना एंड डेली ज्वाइन करना। जब नेक्स्ट चैप्टर होगा तब आपको थोड़ा बहुत चीज़ें और आसान हो जाएंगी। आप इसको देखोगे तो इस वाले चैप्टर के जो भी डाउट्स हैं वो भी थोड़े बहुत सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। सो इसमें देखो क्वेश्चन कुछ इस टाइप का रहता है, जैसे आपको दे दिया गया आदमी और उसके बाद जीवनी, ठीक है। अब इन दोनों का जो रिलेशन है उस क्वेश्चन में सबसे पहले आपको एक रिलेशन बताया जाएगा, ठीक है। समानु समरूपता इस चैप्टर का नाम है। तो बेसिकली इस चैप्टर में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे पहले जो क्वेश्चन रहेगा उसमें आपको एक थोड़ा सा हिंट दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन रहेगा उसको आपको आंसर देना रहेगा, उसका आपको करेक्ट आंसर सेलेक्ट करना रहेगा। जैसे जो आदमी होता है उसकी जीवनी होती है, ठीक है। जैसे आपने पढ़ा होगा, बहुत से हमारे लेखक हैं, राइटर हैं, उनकी आपने जीवनी पढ़ी होगी, जीवन परिचय पढ़ा होगा, ठीक है। सो आदमी का क्या होता है, जीवनी होता है। अब उसी प्रकार आपको बताना है जो राष्ट्र होता है उसका क्या होता है, राष्ट्र का, ठीक है। आदमी का तो जीवनी से रिलेटेबल हो गया, आपको ये हिंट मिल गया। उसी प्रकार आपको बताना है राष्ट्र का किस चीज़ से रिलेटेबल होगा, नेता से, भूमिति से, जनता से या फिर इतिहास से, ठीक है। ट्रिकी क्वेश्चन रहते हैं रीजनिंग में, इसीलिए ये, ये थोड़ा सा पेचीदा होता है।
बीस क्वेश्चन आप सभी को पूछे जाते हैं रीजनिंग से, ठीक है। अतुल माहेश्वरी छात्रवृत्ति परीक्षा के एग्जामिनेशन में बीस मैथ से पूछे जाते हैं, चालीस जीके जीएस से और दस दस हिंदी और इंग्लिश से, ठीक है। सो बीस नंबर आपको पूछा जाएगा। सो इसका जो करेक्ट आंसर होता है वो क्या होता है? इतिहास, ठीक है। जिस प्रकार जो आदमी होते हैं, जिस प्रकार आदमी होते हैं उनकी जीवनी लिखी जाती है, उसी प्रकार राष्ट्र का क्या लिखा जाता है? उसी प्रकार राष्ट्र का इतिहास लिखा जाता है। सो करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर इज इतिहास, हिस्ट्री, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा और ट्रिकी है। अभी आपको जैसे जैसे आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, वैसे वैसे आपको चीज़ें और ईजी लगेंगी। जैसे कार है उसको हम लोग क्या करते हैं, गैरेज में रखते हैं, गैराज में, ठीक है। कार को कहाँ पे रखा जाता है, गैराज में रखा जाता है या नहीं? कमेंट बॉक्स में आप थोड़ा एक्टिव रहिएगा। उसी प्रकार आपको बताना है कि जो एरोप्लेन होता है उसको कहाँ पे रखा जाता है, इसको आपको सेलेक्ट करना है। पतन में, हैंगर में, डिपो में, बंदरगाह में, ठीक है। सो बेसिकली जो हमारा एरोप्लेन होता है या फिर कह लें वायुयान जो होता है उसको हैंगर में रखा जाता है, ठीक है। जिस प्लेस का नाम होता है उसको हम लोग हैंगर बोलते हैं, उस प्लेस को जहाँ पे उसको रखा जाता है, ठीक है। सो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? Option number B hangar. So यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेलेक्ट हैंगर हो जाएगा। सो, इसी टाइप के आपको क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। सो, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ऐसे ही आपको कुछ ट्रिकी क्वेश्चन आते रहेंगे और आपके जो कॉन्फिडेंस का लेवल है वो बूस्ट होता रहेगा, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है हमारा, राजा जो है उसको रिलेट किया गया है सिंहासन से। उसी प्रकार आपको बताना है जो सवार होता है उसके लिए यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट फिट होगा, कुर्सी, घोड़ा, गद्दी या फिर आसन, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपको क्या समझ आ रहा है, जिस प्रकार जो राजा होता है उसका क्या होता है, सिंहासन होता है। वो कहाँ कहाँ पर जाकर के बैठता है, राजा जो होते हैं वो, वो सिंहासन पे ही बैठते हैं। उसी प्रकार जो सवार होते हैं वो क्या करते हैं, वो घोड़े पर ही बैठते हैं, ठीक है। घुड़सवार आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। सो करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी घोड़ा, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। बेसिकली फोर्थ नंबर क्वेश्चन जो है, फोर्थ नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो है टैनिंग और उसके बाद है चमड़ा, ठीक है। टैनिंग जो है वो चमड़े से रिलेटेबल है। उसी प्रकार आपको बताना है पायरोटेक्निक क्या होता है, ठीक है। सो बेसिकली जो जिस तरह जो हमारा टैनिंग होता है वो चमड़ा पकाने से संबंधित है, उसी प्रकार जो हमारा पायरोटेक्निक है ये क्या होता है, एक प्रकार से आतिशबाजी से संबंधित होता है, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट होगा इसका, ठीक है। क्वेश्चंस आप जितना ज़्यादा सॉल्व करोगे, जितना ज़्यादा आप पढ़ोगे, जितना ज़्यादा आप सॉल्व करने की कोशिश करोगे, उतना आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है बूस्ट होगा। रीजनिंग में इसी टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। ये है हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट, समरूपता के टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या दिया गया है, कैलेंडर, इसको रिलेट किया गया है डेट से। अब आपको डिक्शनरी बताया गया है इसके आगे कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। सो बेसिकली हम जानते हैं कैलेंडर जो होता है उसका यूज़ हम लोग किस लिए करते हैं, कैलेंडर का यूज़ हम लोग करते हैं डेट्स देखने के लिए, ठीक है। उसी प्रकार जो डिक्शनरी होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसमें हम लोग वोकेबुलरी जो है वो चेक करते हैं, ठीक है। वो कैप देखते हैं कहाँ पे, डिक्शनरी में। सो ऑप्शन नंबर हमारा ये फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसको भी हम देखते हैं। थोड़ा बहुत तो आपको डिफरेंट क्वेश्चन भी आगे आपको देखने को मिलेंगे। थर्टी क्वेश्चन मैंने ऐड किया हुआ है, सो नए नए क्वेश्चंस और यूनिक यूनिक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे दिया गया है जो हमारा सर्कल होता है ना, सो जो सर्कल होता है उसको हम लोग सरकमफ्रेंसेस बोलते हैं, ठीक है। सरकमफ्रेंसेस एक्चुअल में क्या होता है, बेसिकली जो सर्कल के चारों तरफ के घेरे होते हैं ना उसको हम लोग सरकमफ्रेंसेस बोलते हैं। इसी तरह से जो स्क्वायर होता है उसके चारों तरफ जो घेरे होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं वो आपको बताना है। सो जो स्क्वायर होता है उसके जो चारों तरफ के घेरे होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं पेरीमीटर। सो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है इंपोर्ट रिलेट किया गया है एक्सपोर्ट से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, इंपोर्ट का जो अपोजिट होता है वो क्या होता है, एक्सपोर्ट होता है, ठीक है। उसी तरह जो हमारा एक्सपेंडिचर होता है उसका जो अपोजिट होता है वो होता है रेवेन्यू, ठीक है। क्वेश्चंस अगर आपको थोड़े बहुत हार्ड भी लग रहे हैं तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि आज आपका ये फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट डे है, ठीक है। और आप हो सकता है पहली बार पढ़ रहे हो रीजनिंग, पहली बार आप रीजनिंग के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो तो आपको हार्ड लगेगा, ठीक है। बट कोई इशू नहीं है, आप जितना ज़्यादा सॉल्व करोगे उतना ही ज़्यादा ही आपके कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट होंगे और क्वेश्चंस करेक्ट होने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है F E D M K I, ठीक है। एफ ई डी जो है वो एम के आई से रिलेटेबल है। उसी प्रकार जो पी ओ एन है लेटर, उसको कैसे हम लोग, क्या इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। सो जो हमारा एफ, इसको थोड़ा सा आपको सॉल्व करके बताना पड़ेगा, लिख करके समझाना पड़ेगा। एफ ई डी जो होता है ना बेसिकली, उसको यहाँ पे बताया गया है एम के आई से रिलेटेबल, ठीक है। अब ये कैसे रिलेटेबल है चलिए थोड़ा सा उसको हम देखते हैं, ठीक है। सो जो हमारा एफ होता है एंड जो एम होता है उन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस होता है, उन दोनों के बीच में टोटल सेवन लेटर का डिफरेंस होता है। कैसे आप काउंट करो, A B C D count करना, A B C D E F, ठीक है। अब एफ से काउंट करो, G H I J K L M, ठीक है, G H I J K L M, seventh number पे हमारा एम आया। उसी प्रकार जो ई होता है, ई और के के बीच में जो डिफरेंस होता है वो कितना होता है, वो सिक्स होता है। ई से आप काउंट करो, F G H I J K, K हमको सिक्स नंबर पे मिलता है, ठीक है। और जो डी होता है उससे आई का शायद यहाँ पे एल है मे बी, ठीक है, ये आई नहीं, यहाँ पे ये एल है, ठीक है। सो जो डी होता है उससे एल का जो डिफरेंस होता है वो कितना होता है, फाइव होता है। सो जो पी है, ओ है एंड एन है, इसी से ही आपको रिलेट करना है सेम, और यही फॉर्मूला वहाँ पे अप्लाई करना है। मतलब ये जितने वर्ड का डिस्टेंस इन दोनों वर्ड के बीच में है, जो डिस्टेंस मैंने आपको बताया है उसी वर्ड का डिस्टेंस यहाँ पर आपको लगाना है और जो वर्ड आता है वो यहाँ पे पिक करना है आपको, ठीक है। सो पी से सेवन प्लस कर दो तो कौन सा वर्ड आता है, कमेंट बॉक्स में आप बताना, ठीक है, डब्लू आता है। जो ओ है, ओ से हम प्लस सिक्स करेंगे तो कौन सा वर्ड आता है, कौन सा लेटर आता है, सो लेटर वहाँ पे आता है हमारा कौन सा, यू आता है, ठीक है। उसके बाद जो यन होता है, यन में अगर हम प्लस फाइव कर देते हैं तो कौन सा वर्ड हमको मिलता है वहाँ पे लेटर, वहाँ पे हमको मिलता है एस मिलता है। सो करेक्ट आंसर में भी हमारा डब्लू यू एस आएगा। यहाँ पे डब्लू यू एस है, W U S, correct answer is option number C, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया हमारा क्लोज, ये थोड़े से वर्ड वाले क्वेश्चन है, थोड़े से ट्रिकी रहते हैं, सो आपको कोई इशू नहीं है, इसको समझना है और इसका आपको जहाँ पे नीड रहेगा वहाँ पे आपको एक्सप्लेनेशन करके भी समझाया जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे नाइन्थ नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वहाँ पे आपको एक दिया गया है क्वेश्चन क्लोज, और क्लोज का क्लोज को क्या कर दिया गया है, क्लोज को यहाँ पे समरूप कर दिया गया है D R N W J के। अब उसी को आपको ओपन को किस लैंग्वेज में या फिर किस वर्ड में समरूप करोगे तो इसका करेक्ट आंसर बनेगा, वो आपको बताना रहेगा, ठीक है। सो कैसे आप सॉल्व करोगे उसको, आप कैसे ट्रिक के थ्रू समझोगे, ठीक है, पहले हम उसको देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना रहेगा, सबसे पहले तो जो आपको दिया हुआ है उसको ही समझना है कि इसमें हमको कैसे इसने सॉल्व कराया है। जैसे ये क्लोज है ना, अभी सबसे पहले तो आप केवल ये समझो कि जो क्लोज है ये किस प्रकार D R N W J बना है, D R N W J ये किस प्रकार बना है, ठीक है। D R D N R है, ठीक है, चलो डी एन आर मैं फिर से लिख देता हूँ, D N R W J, ठीक है। सो सी से डी का डिस्टेंस कितना है, प्लस वन वर्ड का, एल से एन का प्लस वन वर्ड का, टू वर्ड का, ठीक है। ओ से आर का प्लस तीन वर्ड का, एस से एस से डब्लू वर्ड का डिस्टेंस कितना है, एस से डब्लू का प्लस चार का, ई से जे वर्ड का कितना डिस्टेंस है, ई से जे का है प्लस पाँच वर्ड का डिस्टेंस, ठीक है। अब आपको किसका बताना है, ओपन का, ओ पी ई एन।
सेम फार्मूला आपको यहाँ पे यूज़ करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पहले वाले में एक वर्ड का डिफरेंस है तो वैसे यहाँ पे भी वन वर्ड का ही डिफरेंस आप लगाओ, ठीक है। ओ का वन वर्ड का डिफरेंस पी, फिर उसके बाद पी का दो वर्ड का डिफरेंस, दो वर्ड आगे कर दो, यहाँ पे पी क्यू आर आ गया। ई से कितने वर्ड का यहाँ पे है, तीसरा वाला, तीन वर्ड का डिफरेंस, ठीक है। तो ई से आप तीन वर्ड करो, ई के बाद एफ जी एच, एच आ गया। फिर उसके बाद फोर्थ वाले में फोर वर्ड का एन से कर लो, एन के बाद कर लो N M O P Q R, ठीक है, आर आ गया। सो करेक्ट आंसर हमारा क्या बना, पी आर एच आर, ठीक है, पी आर एच आर यहाँ पे है, पी आर एच आर कहीं पे, हाँ पी आर एच आर, चलो करेक्ट हो गया ये यहाँ पे, ठीक है। थोड़ा सा ऐसे ही आपको ट्रिकी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, बट आप सॉल्व करोगे तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। सो इसीलिए सभी क्वेश्चन को आप लास्ट तक देखना, सभी के आप सोल्यूशन को देखना, क्योंकि मैं आपको सॉल्व करके भी दिखा रहा हूँ। टेंथ नंबर हमारा क्वेश्चन है, सिक्स को रिलेट कर दिया गया है दो सौ बाईस से, ठीक है, समान बताया है, दो सौ, दो सौ बाईस से समान किया गया है। उसी प्रकार आपको सात का आंसर बताना है, ये किसके बराबर होगा इन दिए गए ऑप्शंस में से, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको सॉल्व करना पड़ेगा, जो हमारा सिक्स है वो किस प्रकार छः सौ बाईस बन, छः सौ बाईस बन गया है, वो किस प्रकार उसके बराबर है। तो इसके लिए हमने क्या किया, इसके लिए हमने किया यहाँ पे सिक्स को हमने क्या कर दिया, सिक्स का क्यूब कर दिया, प्लस यहाँ पे हमने सिक्स ऐड कर दिया, ठीक है। अब सिक्स का जो क्यूब होता है ना बेसिकली वो कितना होता है, सिक्स का जो क्यूब होता है वो होता है टू हंड्रेड सिक्सटीन, दो सौ सोलह प्लस छः, दो सौ सोलह और छः को आप ऐड करो कितना हुआ, दो सौ सोलह, चार, दो सौ बीस, दो सौ बाईस, दो सौ बाईस मिल गया आपको। छः के द्वारा आपने किस प्रकार इसको निकाला है दो सौ बाईस को। अब उसी प्रकार सेम आपको सात का करके निकालना है। ऐसे करो सात, सात का आप यहाँ पे क्या करोगे, क्यूब करोगे, ठीक है। उसके बाद आप प्लस सेवन कर देना। अब सात का जो क्यूब होता है ना वो कितना होता है, थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, तीन सौ तिरालीस प्लस सेवन। अब तीन सौ तिरालीस और सेवन को जोड़ लो आप, बहुत ईजी है, three hundred fifty, three hundred fifty हमारा क्या आ गया, थ्री हंड्रेड फिफ्टी ही हमारा करेक्ट आंसर। यहाँ पे दिया है कहीं पे, हाँ दिया है, चलो पहला नंबर ऑप्शन करेक्ट है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बेसिकली पेयर बनाया गया है जनवरी का नवंबर से, ठीक है, जनवरी का पेयर बनाया गया है नवंबर से। उसी प्रकार आपको पेयर बनाना है रविवार का, किस दिए गए ऑप्शन में से इसका पेयर बनेगा। सो सबसे पहले आप क्या फाइंड करोगे, सबसे पहले जो आपको दिया है ना, सबसे पहले आपको उसी में कुछ ना कुछ करके पहले आपको सोल्यूशन निकालना है कि वो कैसे बना है, ठीक है। सो जनवरी से नवंबर किस प्रकार ये बना है, ये किस प्रकार रिलेट किया गया है इसको। तो बेसिकली हम देखें सबसे पास वाला रिलेटेबल, तो नवंबर के बाद दिसंबर आता है, फिर उसके बाद जनवरी आता है, मतलब दो माइनस कर दिया गया है, दो मंथ को माइनस किया गया है, ठीक है। तब जा कर के हमको क्या मिला है, जनवरी का रिलेटेबल नवंबर मिला है। दो मंथ माइनस हुआ है कि नहीं, नवंबर के बाद दिसंबर फिर जनवरी आता है, तो माइनस दो हुआ, ठीक है। अब उसी प्रकार आपको क्या करना है, उसी प्रकार आपको रविवार का रिलेट करना है, किससे, माइनस दो कर दो, माइनस दो करना है आपको। सो जब माइनस दो आप करोगे तो आपको क्या मिलेगा, फ्राइडे मिलेगा, शुक्रवार मिलेगा। कैसे, शुक्रवार के बाद आता है शनिवार, फिर उसके बाद रविवार, तो माइनस कितने हुए, दो डेज माइनस होने पे आपको मिला है, ठीक है। सो करेक्ट आंसर क्या है, शुक्रवार दिया है, बिल्कुल दिया है, थर्ड नंबर ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। सो नेक्स्ट और भी कुछ दिया हुआ है क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए विकल्पों, विकल्प में से संबंधित अक्षरों का चयन करना है आपको। यहाँ पे दिया गया है आपको डी आर आई वी और इसको बना दिया गया है I E I D R V. कैसे बनाया गया है, बहुत ही इजी है। उसी प्रकार आपको B E ji you M इस वर्ड का आपको बताना है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट होगा। सबसे पहले आप क्या करोगे, जो दिया है उसको ही समझोगे किस प्रकार ये हमको ये चीज़ें दी गई हैं। So D R I V E सबसे पहले आप ये लिखो। अब उसके बाद इसको बना दिया गया है E I D R V. I think इसमें क्या किया गया है, इसमें जो पहला वर्ड था उसको पांचवा वर्ड बना दिया गया है, ठीक है। जैसे देखो डी पहले स्थान पे था ना, इसका नंबर कितना है, नंबरिंग वन है। डी को क्या कर दिया गया है, डी को यहाँ पे बीच में ला दिया गया है, ठीक है। थोड़ा सा इसको मैं एक बार देखता हूँ, उसके बाद आपको, ठीक है, एक उसके बाद आपको समझ समझाता हूँ। चलिए, इसका जो बेस्ट सोल्यूशन है वो मैं आपको बताता हूँ। उसका जो बहुत ईजीएस्ट सोल्यूशन है वो ये है, सबसे पहले आप नंबरिंग करो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। अब इसको इसमें कन्वर्ट करने के लिए इसने क्या किया है, ई, ई, ई का नंबरिंग है फाइव, ठीक है, फाइव है ई का नंबरिंग। उसके बाद आई का नंबरिंग है three, five three one two, V का नंबरिंग है four, five three one two four, इसको बनाया गया है। ड्राइव को इस वर्ड बनाने में इसने इस नंबरिंग का यूज़ किया है five three one two four का। अब आपको क्या करना है, बी, ठीक है, पहले बी लिखो, B E ji U M. अब आपको भी यही नंबरिंग करना है five three one two four का, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसका नंबरिंग लिख लो one two three four five.
अब क्या करोगे आप, five three one two four, यहाँ पे आप लिख लो five three one two four, easy हो जाएगा सॉल्व करने में, ठीक है। फाइव नंबर पे हमारा एम है, थ्री नंबर पे जी है, वन नंबर पे बी है, टू नंबर पे ई है एंड फोर नंबर पे यू है। M G B E U correct answer है, कहाँ पे है, M G B E U, यही हमारा सेकंड नंबर ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। सबसे पहले आपको जो दिया गया है ना, आपको उसी को सॉल्व करना है, किस प्रकार यहाँ पे ये ऑप्शन इसके लिए सूटेबल है, ठीक है। सबसे पहले आपको वही समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दिया गया है अंकल को यहाँ पे रिलेट किया गया है आंटी से, ठीक है। जिस प्रकार आपको दिया गया है अंकल को रिलेट किया गया है आंटी से, उसी प्रकार आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो पिता है उनका रिलेटेबल वर्ड क्या होगा, या फिर आप कह लें यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे, ठीक है। सो आप सभी को पता है फर्स्ट यहाँ पे दिया गया अंकल की जो पत्नी होती है उनको आंटी कहते हैं, ठीक है। उसी प्रकार जो पिता की पत्नी होती हैं उनको क्या बोलते हैं, उनको माता कहते हैं, ठीक है। सो करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, आगरा को रिलेट किया गया है उत्तर प्रदेश से, और नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है मुंबई के लिए कौन सा जो है सूटेबल रहेगा यहाँ पे ऑप्शन, ठीक है। सो आगरा शहर बेसिकली जो है वो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। उसी प्रकार जो मुंबई शहर है वो किस राज्य में स्थित है, वो राज्य में स्थित है महाराष्ट्र। सो करेक्ट आंसर हमारा महाराष्ट्र होगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे फिर से वही वर्ड वाले क्वेश्चन आ गए। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, रीजन को यहाँ पे ये बना दिया गया है, ये वर्ड रीजन को लिख दिया गया है S F B T P O, ठीक है। उसी प्रकार आपको थिंक को रिलेट करना है, कौन सा वर्ड यहाँ पे लिखा जाएगा उसके लिए, ठीक है। तो इसका जो है आंसर ना आप लोग को सॉल्व करना है और कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। पहले आप सब वीडियो सब क्वेश्चन देख लो, सब समझ लो, उसके बाद धीरे से आप इस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट ले लेना एंड इसका जो सॉल्व करना उसके बाद बता देना आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। थोड़ा बहुत अगर मैं आपको हिंट देना चाहूँ तो बेसिकली जो आर है, ठीक है, R E A S O N, R E A S O N reason जो है उसको इसने S F B T P O इसको बनाने के लिए केवल सब में एक एक वर्ड का प्लस किया है। अब आपको यहाँ पे थिंक को बनाना है टी एच I N के। अब आप समझ जाओ आपको क्या करना है, बहुत ही ईजी है। थिंक को आप चलती वीडियो में क्लास में ही आप देख करके बता सकते हो इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है, जिस प्रकार जो हमारा बाज़ार होता है उसका संबंध मांग से किया जाता है, ठीक है। उसी प्रकार कृषि का संबंध किससे होगा? सो कृषि का जो संबंध है वो अनाज से होगा, ठीक है, क्योंकि जो बाजार है, बाजार में मांग प्रोड्यूस होता है, उसी प्रकार कृषि में जो होता है वो अनाज पैदा होता है। करेक्ट आंसर हमारा ये होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है परमाणु का क्वेश्चन, लाइक परमाणु का संबंध अणु से जिस प्रकार है उसी प्रकार कोशिका का संबंध किससे है, ठीक है, यहाँ पे दिया गया है। सो बेसिकली जो होता है, जो हमारे परमाणु होते हैं वो अणुओं से मिलकर के बने होते हैं, ठीक है। उसी प्रकार जो कोशिका होती है वो क्या करती है, कोशिका बेसिकली जीव का निर्माण करती है। करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा, जीव होगा, ठीक है। कोशिका का संबंध किससे है, कोशिका का संबंध जीव से है। कैसे है, क्योंकि ये जीव का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़े इजी इजी क्वेश्चंस मैं आपसे दे रहा हूँ। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप अटेम्प्ट करोगे, बहुत इजी क्वेश्चन मैंने दिया है। बर्फ को रिलेट किया गया है पानी से, उसी प्रकार जो ठोस होता है उसको किस प्रकार रिलेट किया जाएगा, उसका क्या ऑप्शन रहेगा करेक्ट पेयर, वो आपको बताना है। बर्फ का पानी, कैसे पानी है, बेसिकली जिस प्रकार हम लोग क्या करते हैं, बर्फ़ को पिघलाने पर वो पानी में परिवर्तित हो जाता है, उसी प्रकार आपको बताना है ठोस को पिघला करके हम लोग क्या बनाते हैं इन दिए गए ऑप्शन में से। कमेंट बॉक्स में आप इनका ऑप्शन बताना करेक्ट क्या होगा, ठीक है। नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है कि जो हमारा आँख का संबंध है वो किससे है, निकट दृष्टि से है। उसी प्रकार दांत का संबंध किससे है, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। सो दांत में आपने सुना है क्या होता है, दांत में पायरिया होता है, आपने देखा होगा, बहुत से लोगों को सुना होगा कि इनके दांत में पायरिया हो गया है, ठीक है। सो करेक्ट आंसर हमारा पायरिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है भोपाल मध्य प्रदेश, भुवनेश्वर का क्या होगा पेयर। सो भोपाल और मध्य प्रदेश का पेयर कैसे बना, ठीक है। बेसिकली जो भोपाल है ना वो मध्य प्रदेश की राजधानी है, ठीक है, भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है। उसी प्रकार आपको भुवनेश्वर की जो राजधानी है वो यहाँ पे पेयर में सेलेक्ट करना है दिए गए ऑप्शन में से। सो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा या फिर उस ऑप्शन का नाम क्या है वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट करना। बहुत ही मैंने सब चीज़ें हिंट भी दे दी है, इजी भी बना दी है आपके लिए, ठीक है। कुछ क्वेश्चन इजी भी हैं, कुछ क्वेश्चन हार्ड भी हैं, रीजनिंग इसी टाइप में होता है, ठीक है। सभी क्वेश्चन आपको एक तरीके के देखने को नहीं मिलेंगे। सो देखो यहाँ पे सिक्स का जो पेयर है वो थर्टीन के साथ बनाया गया है, उसको रिलेट किया गया है। उसी प्रकार आपको इलेवेंथ का सर्च करना है, इसमें से कौन सा होगा करेक्ट जो है ऑप्शन। सबसे पहले आप क्या करोगे, जो दिया गया है पेयर को आप उसको समझने की कोशिश करो, वो उसके साथ पेयर कैसे बना सकता है।
सो उसका पेयर कैसे बना, वहाँ पे क्या लिया गया है, वहाँ पे कौन सा जो है यूज़ किया गया है कॉन्सेप्ट, तो वहाँ पे यूज़ किया गया है ये वाला कॉन्सेप्ट। थर्टीन कैसे बना, six into two plus one. अब आपको इलेवन का कैसे बनाना है, eleven into two plus one, ठीक है, कितना हो जाएगा वो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताना। मैंने आपको बहुत हिंट दे दिया है, इसमें से कौन सा ऑप्शन या फिर इसका आंसर क्या आएगा ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का, वो आप बताना, ठीक है। Twelve twenty two number question में यहाँ पे दिया गया है A B C D relate किया गया है डी सी बी ए से, बहुत ईजी है। पी क्यू आर एस को आपको रिलेट करना है, क्या होगा, कुछ नहीं किया गया यहाँ पे। जैसे हमारा ए बी सी डी है, ए बी सी डी, ए को मैंने मान लो वन पोजीशन दिया, टू दिया, थ्री दिया, फोर दिया। अब इसको डी सी बी ए बना दिया गया, डी सी बी ए, ठीक है। अब डी मतलब फोर पोजीशन, सी मतलब थ्री पोजीशन, टू वन, बस उसको उल्टा कर दिया गया है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पी क्यू, पी क्यू है, ठीक है, जैसे यहाँ पे पी है, क्यू है, आर है एंड एस है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, S R Q P, S R Q P कहाँ पे है, S R Q P, option number हमारा फोर करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट और भी क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं, लाइक आप सभी के जो क्वेश्चंस हैं, twenty third number question, Patna को जो संबंध किया गया है, मतलब पटना को जो रिलेट किया गया है वो किया गया है शिमला से, ठीक है। पटना को रिलेट किया गया है शिमला से, उसी प्रकार सॉरी पटना को रिलेट किया गया है लखनऊ से, ठीक है। उसी प्रकार आपको बताना जो शिमला है उसको आप किस प्रकार किस दिए गए ऑप्शन में वो करेक्ट फिट होगा, ठीक है। सो बेसिकली पटना जो है ना वो क्या है, बिहार की राजधानी है। लखनऊ जो है वो उत्तर प्रदेश की राजधानी है। शिमला जो है वो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है, ठीक है। उसी प्रकार जयपुर किसकी राजधानी है, ठीक है। उसी प्रकार जो जयपुर है ना वो राजस्थान की भी एक राजधानी है, ठीक है। सो यहाँ पे जो करेक्ट पेयर होगा वो क्या होगा, वो जयपुर होगा करेक्ट आंसर। यहाँ पे सभी राजधानी जो है ऑप्शन में दिए गए थे, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ नंबर हमारा क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू रिलेट किया गया है अटल बिहारी वाजपेयी, लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है। अब बेसिकली इन क्वेश्चन में क्या है ना, इन क्वेश्चन में आपको सेलेक्ट करना है कि इन सभी से रिलेटेबल क्या होगा जो फिट होगा इस दिए गए ऑप्शन में से, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं कि पहला वाला दूसरे के रिलेटेबल है, इसमें तीनों आपस में रिलेटेबल हैं। अब बट जो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कोई एक ही यहाँ पे फिट होना होगा यहाँ पे, ठीक है। वही आपको सर्च करना है, वही आपको देखना है। अब वो कैसे आप समझोगे, वो समझोगे आप पहले इन तीनों को रिलेटेबल करने पे कि इन तीनों को रिलेट कैसे किया गया है, किस प्रकार ये कॉमन है, ठीक है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ये क्या थे, हमारे प्रधानमंत्री थे पूर्व। अटल बिहारी वाजपेयी जी ये भी क्या है, प्रथम सॉरी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री हैं। लाल बहादुर शास्त्री जी ये भी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री हैं। अब इन दिए गए ऑप्शन में से आपको बताना है, सर्च करना है या फिर देखना है कि कौन पूर्व प्रधानमंत्री थे, ठीक है। So Lal Krishna Advani, P V Narasimha Rao, Narendra Modi, doctor Rajendra Prasad, ठीक है। सो पूर्व में यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। सो पूर्व में है Narasimha Rao ji, P V Narasimha Rao. Correct answer यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है प्रतापगढ़ रिलेटेबल टू कौशाम्बी, फतेहपुर, ठीक है। प्रतापगढ़, कौशाम्बी एंड फतेहपुर, ये तीन ऑप्शन दिया गया है। चौथा ऑप्शन आपको फिल करना है। इन चार ऑप्शन में से कौन सा जो बेस्ट है वो यहाँ पे फिट होगा फोर्थ पोजीशन पे, ठीक है। सो बेसिकली जो प्रतापगढ़ है वो भी हमारे यू यूपी का एक शहर है, कौशाम्बी भी यूपी का एक शहर है, एंड जो फतेहपुर है ना वो भी हमारे उत्तर प्रदेश का ही एक शहर है। उसी प्रकार जो नोएडा है ना वो भी उत्तर प्रदेश में ही आता है, इसका एक शहर है। सो करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर नोएडा होगा, ये सभी करेक्ट आंसर नहीं होंगे, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन है, जिस प्रकार कंप्यूट संबंधी संबंधित है F Q P R X V H T से, उसी प्रकार लैंग्वेज संबंधित है किस चीज़ से, ठीक है। सो इसमें भी वही वर्ड का खेल है, थोड़ा बहुत वर्ड को क्या किया गया है, प्लस माइनस किया गया है, उसका कॉन्सेप्ट निकाला गया है, फिर उसके बाद वो वर्ड बनाया गया है। उसी प्रकार आपको लैंग्वेज का जो वर्ड है ना उसको बनाना रहेगा इसके बेसिस पे। तो ये आपके लिए होमवर्क है एक तरीके से। सबसे पहले आप ये देखो जो हमारा कंप्यूटर है C O M P U T E R, इसको ये F Q P R X V H T, इसको ये किस प्रकार बनाया गया है, ठीक है। इसमें क्या प्लस किया गया है, इसमें क्या माइनस किया गया है, कितने वर्ड को ऐड करने पे ये मिलेगा, कितने वर्ड को माइनस करने पे, पहले आप उसका पूरा का पूरा डिटेलिंग निकाल लो, ठीक है, प्लस वन माइनस वन, फिर उसके बाद सेम चीज़ इस पर अप्लाई कर लेना, इसका आंसर आपको आ जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन नंबर हमारा जो क्वेश्चन है बेसिकली उसमें आपको क्या किया गया है, ए जी संबंधित है वन ज़ीरो से, थोड़ा सा क्वेश्चन मिसप्रिंट हुआ है। उसी प्रकार ई के संबंधित है किस चीज़ से, वो आपको बताना है, ठीक है। जो ए जी है ना, ए जी वर्ड है वो आई ओ से संबंधित है, टेन नहीं है वो आई ओ है, ठीक है। जैसे ए है एंड जी है, ये रिलेटेबल है किससे, आई से ओ से, ठीक है। उसी प्रकार आपको ई एंड के का रिलेटेबल सर्च करना है दिए गए ऑप्शन में। उसको आप कैसे करोगे, सबसे पहले आप देखोगे आई ए का और आई का कितना वर्ड का कितना डिफरेंस है, जी का और ओ का वर्ड का कितना डिफरेंस है, ठीक है। अब जो आपका आएगा आंसर उसको इसमें अप्लाई करना, ठीक है। ए का आई का जितना वर्ड डिफरेंस रहेगा वर्ड का उतना यहाँ पे आप उतने वर्ड को प्लस करना, जो आएगा वहाँ पे लिखना। फिर के का जी और ओ का आप देख लेना, जितना आता है वो यहाँ पे अप्लाई कर लेना, प्लस माइनस, इसका आंसर आपको आ जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे जो चाय का संबंध है, जैसे चाय पत्ती से है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, जैसे चाय का संबंध है वो, वो पत्तियों से है, उसी प्रकार कॉफ़ी, कॉफ़ी जो होता है उसका संबंध किस चीज़ से होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। सो बेसिकली जो चाय है ना वो पत्तियों से बनता है, उसी प्रकार जो कॉफ़ी होता है ना वो बीजों से बनता है, ठीक है। जो चाय है ना वो पत्तियों से बनता है, उसी प्रकार जो कॉफ़ी का सूटेबल रहेगा, करेक्ट रहेगा ऑप्शन, वो रहेगा बीज, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन हमारा रहने वाला है आज की क्लास का, वो ये रहने वाला है आपको, वही ये रिलेटेबल वाला है, ठीक है। कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स रिलेटेबल है आपस में। अब उसी के अकॉर्डिंग आपको कंसीड का सर्च करना रहेगा क्या है। तो सबसे पहले आप इसको फाइंड करोगे कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स में क्या रिलेटेबल है। बेसिकली जो हमारा कॉनकेव होता है उसका जो अपोजिट होता है वो कॉन्वेक्स होता है, ठीक है। उसी प्रकार जो कंसीड होता है उसका जो अपोजिट होता है वो डेनी होता है, ठीक है। ये हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। सो, आज हमारा चैप्टर नंबर जो फर्स्ट था समरूपता, उसके मैंने आपको थर्टी क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं और तीन से चार टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व कराए हैं। सो आई होप आपके जो नॉलेज है उसमें इम्प्रूवमेंट हुआ होगा, बिल्कुल हुआ होगा। रीजनिंग का अगर आपका ये फर्स्ट क्लास था तो बिल्कुल भी आपको कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आप इसको सॉल्व करिए क्वेश्चन को, मैं आपको प्रोवाइड भी कर दूंगा ग्रुप में, इसको आप खुद से भी सॉल्व करिए, कोशिश कीजिए जितने क्वेश्चन को आप सॉल्व कर पाते हो। रीजनिंग में आपको जो ना ट्रिक समझना होता है, हर क्वेश्चन में आपको कुछ ना कुछ ट्रिक लगाना ही पड़ता है, ठीक है। सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया गया है आपको उसी को सॉल्व करना होता है, उसके बाद ही आपको आंसर मिलता है, ठीक है। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।